हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Gt 20 Pro phone में आप लोग lag fix kaise kar सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Gt 20 Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको lag problem देखने को मिल रहा है, अगर आप लोग इस फ़ोन में गेम्स वगैरह खेल रहे हो तो गेम में जो है बहुत ही ज़्यादा lag देखने को मिल रहा है आपको, या कोई भी जो है छोटा मोटा गेम या बहुत जो है हाई एंड गेम जैसे कि B G M I, free fire वगैरह आप लोग खेलते हो इस फ़ोन में तो बहुत ही ज़्यादा lag देखने को मिल रहा है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में lag fix कर सकते हो, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। lag fix करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको टाइप करना है गाइस डेवलपर। स्पेलिंग आप लोग मेरे फ़ोन में देख सकते हो और अगर आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इसको कैसे एक्टिवेट करेंगे इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना के रखा है गाइस, आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो और डेवलपर ऑप्शन को यहाँ पर ला सकते हो। लाने के बाद इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस ग्राफिक ड्राइवर प्रेफरेंस, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर उस गेम को ढूंढ लेना है जिसमें एक lag देखने को मिल रहा है और उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस पर सेट करना है सिस्टम ग्राफिक्स ड्राइवर पे, इसको यहाँ पर सेट कर दीजिए। उसके बाद बैक करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा guys force four X M S A A का है, तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका जो lag है गाइस वो हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Gt 20 Pro phone में आप लोग lag fix कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।